है यहां वीडियो कंटीनिव देंगे और यहां पीसी कल्चर में जो इंपार्टेंस है कि एडिवल फिसेज जो आपके जांग में अक्सर पूछ दिया करता है दस नंबर में यहां वहां एडिवल फिसेज के बारे में पूछता है एडिवल फिसेज कौन-कौन सी होती है और कहां पाई जाती है क्या है तो यह हम बताएंगे पीसी कल्चर में इंड़ तक बने रहेंगे तो उसमें कौन-कौन से टाइप साते हैं वह हम आप लोगों को अच्छे से बता क्या आता है life equipment में में क्या आता है और आपको घर के पीछे जो गड़े पोकर पायी जैता है उसमें क्या तब गंगा के पास रहता है तो उसमें कौन से आती है ऑलाज़ पास जो इसमें कौन से आती है इसके लिए इंड तक बने रही है चलिए बात करते हैं PC culture में जो edible fresh water fishes है यहां पर बात हो रही है तो there are number of edible fresh water fishes which has most economical importance यानि बहुत से ऐसे fishes है जिसका बहुत जादे और द्योगी कस्तर पर मतलब business purpose से लोग पालते हैं और उसका economic importance अच्छा है जब आप market में निकलेंगे और जह सब्सक्राइब कि आसपास बहुत अच्छा economic importance दे रहे हैं और दे क्या रहा होता है वहीं चीजें जिसमें होता है पहले पर मेजर काफ फिसेज अब देखते हैं कि है कौन इसमें मेजर काफ में जो बहुत जादे नंबर में इंडिया में चारों तरफ पाई जाती हो और पा फालोज ठीक है जो कारफ फिसेज यह जादे अच्छा माना जाता है प्लस स्वादीष्ट होता है प्रोटीनेसी भी होता है प्लस यह कहां है हर जगहां पर देखा जा रहा है यह कौन-कौन है जरा देख लेते हैं कुछ हमने एक्जांपल दिया है तो बहुत सारे लेकिन को सोड़िए स curated स्वाइब से से नियस है और सुरे अध्यान देना कर यह कतला हो गयां यह है लहां की बात हो यह रहीlish कि प्रजाती दोटो यह सीराज Chapel जाने 1310 जानते हैं तो कमेंट बाक्स में हमको बताए तो हमक को समद में कि बच्चे हमारे कड़ रहे हैं और नहीं बता पाते हैं नेक्स्त वीडियो का वेट करिए वहां पर अन्सर मिलेंगास हम वेट करेंगे आप लोगों का एंसर दे रहा है या नहीं ने तो इसको बताइए चलिए आगे हम चलते हैं यहां कतला-कतला की बात करें तो यह आलोबर इंडिया में पाया जाता है यह क्या है फास्टेस्ट ग्रोई यानि इसलिए पाला जाता है यह बड़ी तेजी से ग्रोव कर रहा होता है इसलिए इसको पालते हैं यह लार्जेस्ट कार्प माना जाता है विच है मैक्सिमम लेंध बड़ी लेंध इस इसके ऊपर यह जाता है तो ऐसा होता है कि यहार बन जाएगा बट खाने लाइब नहीं रह जाता है उससाथ से दग कलर इस ग्रेस अंड सिल्वर जो इसका डार्सल साइड होता है वह ग्रेस और वेंटरली आप देखेंगे तो सिल्वर टाइप का होता है इसके जो पैचेज ह होते हैं जो इसके फीन होते हैं उस पर ब्लैक पैचेज होते हैं ब्लैक पैचेज मत्तब चित के और कहीं कहीं तो पुरा इसका डार्सल फिंग पाया जाता है उपर का जो आप फिलाल में आप जाओगे तो वहां पे आप लोगों को देखने को मिलेगा तो यह वाला कुछ अब दिखा दें और इसके बाद यह जरुंसे अभी दिखिए यह जो फीन हम आपको नेमिंग भी करके दिखा दे रहे कि कि आप लोगों कोई जान में कहीं कन्फिूजन ना हो जाये कुछ इस जान से यहां पे होता है और एक यहां होता है यहां पहोता है इसको भाोते हैं ड्सल फिल इसको मौते हैं कौन सा और इसको उसके पहले यह आप जा लेजी यह क्या ड्रसल इसके बाद यह गया बहुत इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं और यहीं लोगा का पेली फिन भी बोला जाता है होता है छोटा सा तो ऐसे आप मचलियों में सारे देख सकते हैं और काउंटिंग करके भी बताया अभी यहां पर इतना ही चलिए हम आगे बात करते हैं इसकी जो ब्रीडिंग सीजन होती है वह जूल से अगस्त तक होती है फिक आईए आगे देखते हैं लेवियों रोहु के बारे में सब तीनों मिल जाएंगे इसी में इस फेमस एंड वेरी सबसे स्वादिष्ट और महंगा मचली यह बोला जाता है वैलियोबल होती है इस पॉंड बॉटम फीडर यानि कि यह पोखरे में जहां भी उपर की तरफ और नीचे बॉटम में धी रहा कि भोजन लेती रहती हैं अच्छे से इनके जो यंगर होते हैं बिटा यह जू प्ल कर जाते हैं मतलब वक्त का मतलब यह है कि यह प्योर वेजिटेरियन कहे जाते हैं रोहु जो होता है इसको प्योर वेजिटेरियन बोला जाता है यह सुद्ध साकाहारी मचली है और स्वास्थ के लिए बहुत अच्छा मचली कहा जाता है अगर लोग जो खाते हैं वो इसको मैं चलते आगे हम देखि torn infection क rupees के बायरे कि पहले पता है इसका नाम के उपणा की कि सारी जो मचली के बिले की तरहा होने के वज़े से इसको बोला जाता है जैसे कि बिली की तब च्छोटी आखें और दूर तक देख लेना उसके बाद बार्बल्स जो मूचे होती है बिल्लियों की वैसी इन मशलियों में मूचे देखी जाती है इस वजह से इनको catfish होला गया जैसे यहां पर है the catfish are provided with very small eye and well developed barbals जो मूचे होती है by which they make जिसकी वजह से good vision इनको अच्छा दिखलाई देता है और अपना रास्ता अच्छा जून लेते हैं सो इडिस काल कैट फीसे जिस वजह से इनको catfish करते हैं इसमें है कॉन-कॉन वैलगो अट्टू मिस्टर सिंगाला मिस्टर और फिर पंगेसियास पंगेसियास कोई ने कोई नहीं जाने दो च्टा सा बाबू है फूराइक चाचा चोन हुदधिन डाने अभी क्ल ले लोटा चलिए फिर हेट्रोप मेसमें लिएस। फासिली यानिक सिंह और ये जो पंगेसियास पंगेसियास इशै इसको प्यासी ऑला जाता है यह पन रिस पांगेसियास 9500 और यहां अचिंह sowall इसको सिंगी बोलते है और यह बटत recuperate इसको पूंगरflowerो बोलते हैो कि इसको किया बोला जाता है मांगूर में यहां पार यह नहें अब यह है टेंगरा टेंगरा मश्ली की बात हम करेंगे वह था टेंगरा मश्ली एक मिनट के लिए रोकिये जा रहा है यहीं यहीं सरार्ति बच्चा था जो बाहर दर्वाजे पर परसान किया हुरा था प्रभाव यह चाचा-चाचा कर रहा है बाबु जाओ अभी बाद में आना को मैं दूखें भी जाओ यह डिश्ट्राब करके रखाए घ्रास को कि आ चलिए आगे बात करते हैं तो थोड़ा सा बच्ची आ गेती डिश्ट्राइब करती भाई की लड़्की है जब क्लास लेते हैं तब चाचा-चाचा आ जाती है कोई नहीं आगे चलिए यहां पर हम बात करते हैं catfish के बारे में हमने बता दिया कि catfish कौन सी होती है जो character बिल्ली की तरह दिखलाई देती हो जैसे बिल्ली की तरह उसके पास मूछें होती है उसकी आखे छोटी-छोटी बिल्ली जैसी और दूर तक वो देख लेती है अपने रास्ते को पहचान लेती है जिसकी व मर्केट में देखे होंगे और यह मांगूर कमेंट में जरूर बताएगा कि इसने कौन सी मश्ली पे बैन लग चुका यहां जो हम पड़ा रहें catfish इसमें एक मशली पे नगा हुए तो बदात करेंगे वाल गई पर जिसको कामली वाटर सार्क बोला जाता है जब कि यह फ्रेश वाटर में रहता है लेकिन बोला जाता है परहीन है नम और यह इसकी जो लेंध होती है इसकी लेंध होती है 183 cm इसकी लेंध एक 183 cm होती है लेकिन मैक्सिमम देखने को क्या मिलता है कि 61-anwe cm के यह होते हैं लंबे ब्रिडिंग सीजन जो इनका होता है जब बरसात होता है रहनी सीजन जो आती है उसमें इनकी ब्रिडिंग बड़ी तेजी से होती है बारिस के समय फिर आते हैं Mr. Singala I mean Tengra की तरफ the fish is found in riverine system मतलब जो नदियों वाले system में पाए जाते हैं और basic जगहों पे भी इनको देखा जाता है जैसे छोटे छोटे रिजरवायर पूल पोखर यह सब बना के जो पालते हैं तो वहाँ पे भी इनको रखा जा सकता है इसमें कौन जैसे लाइक गंगा जी में जमुना में य जाते हैं वहाँ पे इनको पाला जा सकता है इनकी जो maximum लेंथ होती है 170 cm होती है और वेट जो होती है ग्यारा किलो ग्राम की होती है लेंथ जो है 170 और वेट 11 kg जो छोटी-छोटी आप टेंगरा देखते हैं वहीं इतनी बड़ी हो जाती है इसकी ब्रीडिंग सीजन जो होती है अप्रैल से जुलाइब बोला जाता है देन क्लेयरियस बट्रैकस जिसको मांगूर बोलते है यह जो है लगबक सभी जगाहों पर प्रेशवाटर फीस है और यह प्लेन एरिया में ज्यादे तरह आप दिख लेंगे मांगूर को मिल जाती है लगबक्स चारों तरह पूरे लाइब फिस में क्या है तीन हमने पहले ही बता दिया आई मिन तीन थो हमने बताया था आप लोगों को कि एडिबल फिसेज में एक हमको पढ़ना था कौन सा मेजर कार्प दूसरा कैट फिस और यह रहा तीसरा लाइब फिस दिस फिस फाउंड इन कामन प्लेस लाइक राइस फिल्ड मतलब जो धान के खेत होते हैं और छोटे-छोटे तालाब पोखर जो आसपास होते हैं सब जगह पर यह मिलते हैं ज्यादे तर इसमें सब प्रजाति किसकी है चन्ना पंक्टेटस चन्ना मरूलियस और चन्ना इस्ट्रेटस यह सौर बोला जाता है यानि कि सौरी इस फिली उतिया ड्रीन कलर की होती है रंगिन टाइप की होती है वैसे मानलों कि यह सीधरी प्रजाति है मैं इसको यहांपे लोग नहीं खाते हैं बाहर के यह का चलता है यह वाला यह कन जो इसको प्रजातियां खाई जाती है एक दो को छोड़के लगबग यह सब खाने वाली है चन्ना पंक्टेटस यानि सौर की ही एक प्रजाती है सौरी मचली जिसको बोलते हैं दे प्रिफर टू लीव इन इस टेगनेंट वाटर इस्थिर जल में और नीचे मिट्टी में धसके राते ह जान लिजे इनकी जो लेंद होती है 31 cm इस से जादे नहीं देख सकते इन प्लेंट एंड हीली प्लेंड में 31 cm और हीली रीजेन पर जो होते 11 cm तक ये मिलते हैं पर इन अबास की बात करें टेस्टी डिनास यानि सिधरी सिदरी की दूसरी प्रजाती है लेकिन है सिदरी इस इन फ्रेस वाटर यह सुध साफ जल में मिलती है भारत में चारों जगों पर सभी जगों पर पाई जाती है एंडर कास्टली यह महंगी मिलती है और हाइली न्यूट्रिटी होती है जादे प्रोटिनेस भी होती है दे में अटन लेंथ 26 cm सिद्री विद्री चलहा बोला जाता ह यह सब बड़ी छोटी छोटी होती है यह कैसी होती है कार्णी ओरस होती है चलहा भी बोलते है इसको छोटा-छोटा होता है अभी देखो इतना डिस्टर्बेंस होने के बाद भी क्लास एकदम फाइनली हमने यह पूरा PC कल्चर का जो एडिवल फिस्ता कंप्लेट किया इसक हमको भी इनर्जी चाहिए होता है आप लोगों के कमेंट और लाइक से बहुत इनर्जी मिलती है जिससे हमको लगता है मोटिवेट हो और डेली एक वीडियो दें आप लोगों का क्लास जल्द से जल्द पूरा करके कुछ नया नया कराएं प्लस क्वेस्चिन एंसर हम सबस् नय है तो सब्सक्राइब करिएगा कमेंट में जरूर बताएं वीडियो कैसा लगा थैंक्यू फार वाचिंग मैं वीडियो